अस्सलाम वालेकुम lazeezdastarkhwan मेरे चैनल पे सभी प्यारे व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स, आने वाले सभी प्यारे सब्सक्राइबर्स फ्रेंड को तहे दिल से खुश आमदीद। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त हैदराबादी ऑथेंटिक बिरयानी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम ऑथेंटिक रेसिपी, बहुत कम चीज़ों से ये तैयार होती है। इसके अंदर किसी तरह का एसेंस यूज़ नहीं किया जाता है, ना ही बिरयानी मसाला यूज़ किया जाता है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। हैदराबादी ऑथेंटिक बिरयानी बनाने के लिए यहाँ पर मैं 1 kg mutton ले रही हूँ। mutton को अच्छे से धो ली हूँ। अब इसके अंदर 1 tbsp भरकर अदरक का पेस्ट, 1 tbsp लहसुन का पेस्ट लेना है। साथ में स्किन के साथ पिसा हुआ पपीता का पेस्ट लेना है। इससे अच्छे से mutton हमारा गल जाएगा। 3 से 4 दालचीनी का टुकड़ा, 5 से 6 हरी इलायची और 1 teaspoon shahzeera, 10 से 12 लौंग, इन सारी चीज़ों को डाल देना है। 1 tbsp लाल मिर्च पाउडर, मिर्च नमक अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर नमक भी डाल देना है। नमक डालने के बाद अब इसके अंदर 1 teaspoon हल्दी पाउडर और थोड़ा सा जायफल लेना है, घिस के डालना है। 1 से 2 ग्राम के लगभग ही जायफल जाएगा, ज़्यादा नहीं यूज़ किया जाता है। इसके अंदर बिरयानी मसाला नहीं डाला जाता है, ये ऑथेंटिक रेसिपी है। और यहाँ पर हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, छोटी वाली हरी इलायची उसका पाउडर है। अब इन सारी चीज़ों को अभी अच्छे से मिला देना है। इसके अंदर अभी तेल या फ्राई किया हुआ प्याज यानी कि barista या फिर दही यूज़ नहीं करना है, बाद में डालना है। सबसे पहले इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है और 10 से 12 घंटे के लिए रखना है। अगर आपके पास टाइम है तो overnight के लिए रख दें। इसे मैं रात भर के लिए फ्रिज में रखी थी और देख लीजिए अब ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसके अंदर फ्राई किया हुआ प्याज डालना है। तो यहाँ पर मैं 250 ग्राम प्याज ली थी, अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। अब प्याज को यहाँ पर डाल देना है और अच्छे से मिला देना है, बहुत अच्छे से मसल देना ताकि जो प्याज है वो अच्छे से यहाँ पर मिक्स हो जाए। और साथ में यहाँ पर 150 ग्राम दही लेना है और इस दही को भी डाल देना है। और साथ में दही डालने के बाद यहाँ पर हाफ कप हरा धनिया और हाफ कप कटा हुआ पुदीना लेना है। दोनों को मैं काट के रखी हूँ, इसे भी डाल देना है। और इसके साथ ही तेल डालना है। तो जिस तेल में मैं प्याज फ्राई की थी वही तेल यूज़ करना है, क्योंकि उस तेल के अंदर प्याज का जो है वो जूस आ जाता है और खाने में बिरयानी टेस्टी लगती है और बहुत ही ज़्यादा उस तेल के अंदर टेस्ट होता है। तो प्याज जब भी फ्राई करें उसी तेल को यूज़ करना है। पहले इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिला दूँगी। मिलाने के बाद अब यहाँ पर मैं तेल ऐड कर रही हूँ। तो तेल ज़्यादा लेना है, तो तेल यहाँ पर मैं ले रही हूँ 200 ग्राम। देखिए ये 200 ग्राम तेल है और इतना ही लेना है। इसी तेल में मैं प्याज फ्राई की थी। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर 10 से 15 मिनट के लिए रखना है, ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है। तो अच्छे से इस तरह से मिला के रख देना है। आप इस रेसिपी को मेरे तरह से ट्राई कीजिए। और ये जो रेसिपी एकदम ऑथेंटिक तरीके से मैं बता रही हूँ, इसके अंदर किसी भी तरह का एसेंस यूज़ नहीं किया जाता है और ना ही इसके अंदर बिरयानी मसाला यूज़ किया जाता है। तो आप इस रेसिपी को बना के कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपकी जो बिरयानी बनी थी, ऑथेंटिक रेसिपी जो बनी थी, कैसी बनी थी।
तो इन सारी चीज़ों को मिला के पंद्रह मिनट के लिए मैं रख दे रही हूँ। तो बर्तन, जिस बर्तन में मुझे बिरयानी बनानी बनानी है, उसमें यहाँ पर मैं mutton ट्रांसफ़र कर दी हूँ। तो चावल बनाने के लिए एक तरफ मैं पानी चढ़ा दी हूँ और इसके अंदर कुछ खड़े मसाले डालना है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर मैं तीन तेज़पत्ता डाल रही हूँ और साथ में नमक डालना है। नमक पानी के टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना, यही परफेक्ट तरीका है। नमक डालने के बाद अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा, चार छोटी इलायची और साथ में यहाँ पर 10 से 12 लौंग डाल देना। इसे ढक देना। जब पानी में अच्छे से बॉयल आना शुरू हो जाए तब चावल डालना है। तो पानी में बॉयल आना शुरू हो चुका है, अब चावल डालना है। तो चावल यहाँ पर मैं 1 kg ले रही हूँ और ये Biryani basmati rice है। इसे आधा घंटा मैं पहले से भुला के रखी थी, यानी कि भिंगा के रखी थी। तो फटाफट से यहाँ पर चावल को डाल देना है और ये चावल जो है ज़्यादा नहीं पकेगा, सिक्सटी परसेंट तक कुक करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि ये बिरयानी जो है काफ़ी देर तक दम पे रहेगी, तो इसलिए चावल को सिक्सटी परसेंट पकाना है। तो पहले पानी बॉयल आना शुरू हो जाए तो चावल डाल दे। चावल डालने के बाद जब पानी बॉयल आना शुरू हो जाए तो घड़ी देखकर दो से तीन मिनट ही चावल को पकाना है। तो तीन मिनट हो चुका है और चावल यहाँ पर हमारा पक चुका है। देख लीजिए बहुत ज़्यादा चावल नहीं पका है, तो चावल को सिर्फ सिक्सटी परसेंट पकाना है, बाकी जो चावल है वो दम में पकेगा। ये कच्ची बिरयानी है और काफ़ी देर तक दम में रहती है। तो फटाफट से चावल को निकालते जाना है और इस तरह से फैलाते जाना है। एक चम्मच की हेल्प से चावल को चारों तरफ से फैला देना है और हल्के हाथ से दबा दबा कर चावल को बैठा देना है। इस तरह से स्टीम बहुत अच्छे से बिरयानी में आती है और बिरयानी में दम भी बहुत अच्छे से लगती है। तो आप इस ऑथेंटिक रेसिपी को मेरे तरह से ट्राई कीजिए और बताइएगा कि आपकी बिरयानी कैसी बनी थी। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा दूध डालना है, हाफ कप के लगभग, ताकि जो ऊपर का चावल है वो सॉफ्ट हो जाए इसलिए। और थोड़ा सा दूध मैं बचा दूंगी। इसके अंदर मैं फूड कलर डाल रही हूँ, but food colour authentic biryani में नहीं डाली जाती है, केसर यूज़ किया जाता है। तो मेरे पास ज़ाफ़रान नहीं है, इसलिए यहाँ पर मैं yellow food colour use कर रही हूँ। अगर आपके पास ज़ाफ़रान है, केसर है, तो आप ज़ाफ़रान यूज़ कीजिए। तो अब यहाँ पर मेरे पास अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैं यहाँ पर कलर यूज़ कर रही हूँ। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा कलर इस तरह से डाल दूँगी। इसके अंदर किसी भी तरह का एसेंस या रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर नहीं डाला जाता है। अब यहाँ पर मैं तीन से चार टेबल स्पून घी ले रही हूँ, ताकि जो ऊपर का जो चावल है वो ड्राई ना हो और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, इसलिए घी यूज़ किया जाता है। क्योंकि ये बहुत देर तक रहने वाली बिरयानी दम पे, इसलिए घी ज़रूर डालिएगा। घी नहीं डालिएगा तो तेल ज़रूर डालिएगा। तो घी डालने के बाद अब इसे अच्छे से ढक देना है और यहाँ पर गरम तवे के ऊपर रखूँगी, क्योंकि काफ़ी देर तक ये बिरयानी दम पे रहने वाली है, इसलिए तवा यूज़ करना है। अब इस बिरयानी के हांडी को मैं तवे के ऊपर रख दी हूँ। हाई फ्लेम पर छः मिनट रखूँगी, लो फ्लेम पर चालीस से पचास मिनट रखूँगी। तो हाई फ्लेम पर मैं इसे छः मिनट रखी थी, अब मैं फ्लेम को लो कर दे रही हूँ। लो फ्लेम पर इसे चालीस से पचास मिनट तक रखूँगी। तो फाइनली यहाँ पर हमारी जो बिरयानी है बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही, सारे मसाले का फ्लेवर आ रहा है। और इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चावल का एक एक दाना काफ़ी खिला खिला है। तो हमारी muttonbiryani बनके तैयार हुई है। और चावल का दाना देख लीजिए कितना ज़बरदस्त है, एकदम खिला खिला, कहीं से ये चावल का जो दाना है चूर नहीं हुआ है। तो इस ऑथेंटिक रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
और mutton भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हुआ है। सबसे पहले mutton को एक तरफ कर देना है और ऊपर का और नीचे का चावल को मिलाकर निकालना है। mutton काफ़ी सॉफ्ट हुआ है, ऐसा लग रहा है कि इसे मैं कुकर में बनाई हूँ, इतना अच्छे से mutton यहाँ पर गल गया है। जब भी आप बिरयानी बनाएं, कच्ची बिरयानी बनाएं, तो आप इसे क्या करें, mutton को जो है रात भर के लिए papaya paste के साथ ज़रूर रखें और स्किन के साथ आपको papaya paste यूज़ करना है। तो अब मैं इसे प्लेटिंग कर चुकी हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त mutton कच्ची बिरयानी बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही ज़बरदस्त बिरयानी बनी है। और इसके mutton का पीस देख लीजिए, बहुत अच्छे से ये सॉफ्ट हुआ है। ऐसा लग रहा है कि मैं इसे कुकर में गलाई हूँ। तो आप जिस तरह से मैं बता रही हूँ आप उसी तरह से ट्राई कीजिएगा, आपकी muttonbiryani बहुत अच्छी बनेगी। बस आपको रात भर के लिए papaya paste के साथ रखना है, स्किन के साथ यूज़ कीजिएगा papaya paste. और किसी तरह की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में ज़रूर चेक कर लीजिएगा, बहुत सारी बिरयानी की वैरायटीज़ मिल जाएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि मेरी न्यू वीडियो की अपडेट आपको बेल आइकन से मिलेगी। तो मेरे इस रेसिपी को बनाइए, खाइए, खिलाइए, खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।